सब्सक्राइब नौ और प्रेश दी बेल आइकन काटरिना कैफ को तेज बुखार और सरदर्द हुआ जिसके बाद विकी कोशाल ने जल्द से जल्द उन्हें खरीबी हॉस्पिटल में एड्मिट किया है दोस्तो जब काटरिना कैफ की हेल्द कंडिशन के बारे में सल्मान खान को पता चला तो वो काफी ज्यादा इमोशनल हो गए और रोने लगे भाईजान ने काटरिना कैफ से हॉस्पिटल में जाके मुलाखात की और उनकी हेल्द के लिए दुआ भी की सल्मान खान का कहना है कि काटरिना कैफ की हेल्थ काफी जादा खराब है इसलिए उन्हें हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया है भाईजान ने उनके सबी चाहने वालों से कहा कि हम सब को मिलकर काटरिना कैफ के लिए जितना हो सका उतना दुआ करना चाहिए ताकि कट्रिना कैफ की तबीत जल्द से जल्द ठीक हो जाए और वो सही सलामत वापिस अपने घर लोट जाए दोस्तों जब फैंस को कट्रिना कैफ की बुरी हεται कंडिशन के बारे में पता चला तो कई सारे लोगों ने सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर काटरिना कैफ की फोटो शेयर करते हुए उनकी हल्थ के लिए दुआ भी की वैसे दोस्तों आप सब भी अगर काटरिना कैफ के फैन है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर देना और आप सब नीचे कमेंट करके काटरिना कैफ की हल्थ कंडिशन के लिए दुआ जरूर कर देना